ना क्रीम, ना बटर, ना मावा। आज मैं आपको रेस्टोरेंट स्टाइल paneer भुना मसाला बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा और इस तरह से आप एक ग्रेवी वाली paneer ki sabzi बनाएंगे ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। कोई बर्थडे पार्टी या फिर आप कुछ भी स्पेशल घर में बनाना चाहते हैं जिसको बना के देखिएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे पनीर चाहिए होगा, तो 200 ग्राम यहाँ पे मैंने पनीर लिया है। पनीर को आपने हल्का सा पेपर की सहायता से इस तरह से ना थोड़ा ड्राई कर लेना है, ताकि पनीर के अंदर जो मॉइस्चर हो वो ख़त्म हो जाए, क्योंकि जब हम पनीर को फ्राई करते हैं बहुत ही ज़्यादा वो छींटे मारता है। और पनीर को आपने इस तरह से थोड़े से बड़े बड़े पीसेस में काट लेना है। आप फ्राई करने के बाद इसके छोटे पीसेस भी कर सकते हैं अगर करना चाहें। फिर आपने एक कढ़ाई लेनी है, उसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड करना है। ऑयल इतना डालना है कि पनीर हल्का सा शैलो फ्राई हो जाए। और क्या देखिए जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा फिर आपने इसमें पनीर ऐड कर देना है और गैस की फ्लेम आपने हाई रखनी है। हाई फ्लेम में डेढ़ से दो मिनट तक आप इसको ना फ्राई कर लीजिए। हमने पनीर को हल्का सा बाहर से कलर देना है और ज़्यादा आपने देर इसको फ्राई नहीं करना है। ज़्यादा देर फ्राई करेंगे पनीर खाने में ना हार्ड हो जाता है। तो क्या देखिए थोड़ी थोड़ी देर में आप पनीर को इस तरह से ना पलटी करते रहिए। अब जैसे इसका हल्का सा लाइट गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा फिर आपने गैस की फ्लेम जो है बंद कर देनी है और पनीर को अपना स्पाइडर की सहायता इस तरह से निकाल लीजिए। वैसे अगर आप पनीर को फ्राई नहीं करना चाहते हैं तो बिना फ्राई करके भी आप बना सकते हैं। तो इस तरह से फ्राई करके साइड में रख लीजिए। अब इसी ऑयल में आपने ना ग्रेवी बना के तैयार करनी है। ग्रेवी बनाने के लिए आपको एक प्याज और तीन टमाटर चाहिए होंगे। जो प्याज टमाटर हैं इनको आपने चॉप कर लेना है। टमाटरों को पीस के डालना चाहें तो पीस के भी डाल सकते हैं। और एक मैंने शिमला मिर्च ली थी और एक प्याज, इनको मैंने ना स्लाइस काट लिया है। और 10 से 12 आपने काजू लेने हैं। ये देखिए काजू टुकड़ा का यूज़ किया क्योंकि थोड़े सस्ते होते हैं। इनको आपने ना 20 मिनट तक गर्म पानी में भिगो के रख देना है ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, अच्छे से फूल जाएँ। अगर आप काजू नहीं खाते हैं इसके आप बादाम का यूज़ कर सकते हैं, मगज का यूज़ कर सकते हैं। बचे ऑयल में आपने ना शिमला मिर्च और प्याज ऐड कर देने हैं। थोड़ा सा ऊपर से नमक स्प्रिंकल कर दीजिए, थोड़ा सा आपने हल्दी पाउडर ऐड करना है और थोड़ा सा आपने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालना है। इसके बाद आपने गैस की फ्लेम हाई रखनी है। डेढ़ से दो मिनट तक हाई फ्लेम में इन सब्जियों को पका लीजिए ताकि इनमें जो कच्चा टेस्ट होता है ना वो ख़त्म हो जाए। आप बाद में पका सकते हैं बट बाद में ना सब्जियां अच्छे से फ्राई नहीं हो पाती हैं, तो इनको आपने पहले ही इस तरह से देखिए शैलो फ्राई करके रख लेना है। हल्की सी सब्जियाँ सॉफ्ट हो जाएंगी, इनको निकाल लीजिए। अब कढ़ाई में आपने एक बड़ा चम्मच ऑयल का ऐड करना है। ऑयल जैसे आपका गर्म हो जाएगा थोड़े से खड़े मसाले डालेगा ताकि अच्छा फ्लेवर आए। दो आप इसमें बड़ी इलायची ऐड कीजिए, एक छोटा सा पीस आप इसमें दालचीनी का ऐड कीजिए, दो आपने इसमें लौंग ऐड करने हैं। और गैस की फ्लेम आपने एकदम लो रखनी है। मसाले जैसे गर्म हो जाएंगे एक छोटा चम्मच भर के आप इसमें ना साबुत जीरा ऐड कर दीजिए। जैसे जीरा चटक जाएगा फिर आपने इसमें ना चॉप किया हुआ प्याज ऐड कर देना है। अब आपने गैस की फ्लेम हाई रखनी है और हाई फ्लेम में प्याज को तब तक पकाना है जब तक प्याज का कलर जो है लाइट गोल्डन ब्राउन होना शुरू ना हो जाए। तो कंटिन्यू आपने यहाँ पे पलटा चलाते रहना है। तो क्या देखिए यहाँ पे प्याज का कलर जो है चेंज हो चुका है और प्याज अच्छी तरह से पक भी चुका है। फिर एक छोटा चम्मच आपने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है और गैस की फ्लेम आपने मीडियम कर देनी है और मीडियम फ्लेम में अदरक लहसुन के पेस्ट को भी अच्छी तरह से पका लीजिए ताकि इसका कच्चा टेस्ट है वो यहाँ पे ख़त्म हो जाए। अदरक और लहसुन को आप कूट के भी यहाँ पे डाल सकते हैं। तो जैसे पेस्ट पक जाएगा, आधा छोटा चम्मच आपने इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है और आधा छोटा चम्मच आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दीजिए और गैस की फ्लेम एकदम लो रखनी है। मसालों को थोड़ी देर यहाँ पे पका लीजिए। प्याज के साथ मसाले डालने से ना ग्रेवी में कलर अच्छा आता है। फिर आपने इसमें बारीक कटे हुए टमाटर ऐड कर देने हैं और टमाटरों के साथ में आधा चम्मच आप इसमें नमक भी ऐड कर दीजिए। नमक से टमाटर जो है जल्दी गल जाते हैं। अब आपने गैस की फ्लेम ना तीस से चालीस सेकंड तक हाई रखनी है ताकि टमाटर अच्छी तरह से गर्म हो जाए। फिर गैस की फ्लेम आप मीडियम कर दीजिए, ऊपर से कवर कर दीजिए। मीडियम फ्लेम में टमाटरों को अच्छी तरह से आपने पका लेना है। ये देखिए एक मिनट के बाद टमाटर जो है थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं, थोड़ा सा इनको पका लीजिए। अब आपने इनमें ना थोड़ा सा पानी ऐड करना है, तो आधा कप आप इसमें पानी का ऐड कर दीजिए। पानी से क्या होगा, टमाटर अच्छी तरह से गल जाएंगे, इनकी अच्छी से ग्रेवी बन जाएगी। तो एक बार टमाटरों को अच्छी तरह से ना मिक्स कर लीजिए, फिर इनको ऊपर से कवर करके पकने दीजिए। इसके बाद जो आपने काजू भिगो के रखे होंगे, बीस मिनट देखिए हो चुके हैं और काजू अच्छी तरह से फूल चुके हैं, अच्छे से सॉफ्ट भी हो चुके हैं। जो पानी है इसको आपने हटा देना है और काजू को मिक्सी ग्राइंडर जार में डाल दीजिए। थोड़ा सा आपने इसमें पानी ऐड करना है और इनको पीस लीजिए, एकदम फाइन आपने इसका ना पेस्ट बना लेना है। छोटे जार में ग्राइंड कीजिएगा, अच्छी तरह से पीस जाते हैं। मसाले चाहिए होंगे, आधे से कम चम्मच आपने garam masala powder लेना है, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधे से कम चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच आपने धनिया पाउडर, थोड़ी सी kasoori methi का यूज़ करेंगे। और ये देखिए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं मुझे टमाटरों को पकाते हुए और टमाटर अच्छी तरह से गल चुके हैं, इसकी भी अच्छी तरह से देखिए ग्रेवी बन चुकी है। अभी जो हमने काजू का यूज़ किया है ना, इससे ग्रेवी अच्छी बन जाएगी और होटल और रेस्टोरेंट में जो खाना मिलता है ना वैसा टेस्ट आएगा। तो हमने काजू का यूज़ किया यहाँ पे और आपने मसाले ऐड कर देने जब टमाटर अच्छी तरह से गल जाएंगे। एक से डेढ़ मिनट तक आप ना मसालों को भी अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम में आप पका लीजिए। मसालों को भून के ग्रेवी बनाएंगे ना, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आएगा। तो देखिए मसाला बिल्कुल ड्राई हो चुका है। फिर आपने जो काजू पीस के रखे होंगे वो काजू इसमें ऐड कर देने हैं और गैस की फ्लेम आपने मीडियम ही रखनी है, ज़्यादा तेज़ गैस में नहीं पकाना है, क्योंकि जब आप इसमें काजू ऐड करते हैं तो वो कढ़ाई से चिपकना शुरू हो जाते हैं। तो काजू को भी आपने मीडियम फ्लेम में अच्छी तरह से पका लेना है, तब तक पकाना है जब तक ग्रेवी ऑयल छोड़ना यहाँ पे शुरू ना कर दे। काजू को अच्छे से पकाएंगे, अपना जो उनका टेस्ट होता है ना वो ख़त्म हो जाएगा। फिर आपने इसमें पानी ऐड कर देना है, तो डेढ़ से दो कप आप इसमें पानी के ऐड कर दीजिए और पानी को भी आपने ग्रेवी के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब अगर आपके पास काजू ना हो, आप इसके साथ दूध की मलाई डाल सकते हैं या फिर क्रीम मिलती है मार्केट में, क्रीम का यूज़ कर सकते हैं। और बादाम तो मैंने बता ही दिया कि आप बादाम भिगो के रख दीजिए, उनको पीस के भी डाल सकते हैं।
फिर आपने जो प्याज और यहाँ पे शिमला मिर्च रखे होंगे पका के, वो भी इसके अंदर ऐड कर देना है। प्याज शिमला मिर्च को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो ये हमारा देखिए paneer bhuna masala की ग्रेवी जो है बन के यहाँ पे तैयार हो चुकी है। फिर आपने जो पनीर रखा होगा फ्राई करके, वो भी इसके अंदर ऐड कर देना है। तो ये मैंने आपको कम क्वांटिटी में घर पे paneer bhuna masala बनाने की रेसिपी शेयर की है। आप पनीर को अच्छे से मिक्स करके ऊपर से कवर कर दीजिए। दो मिनट तक आप इसको एकदम लो फ्लेम में पकने दीजिए ताकि पनीर अच्छी तरह से यहाँ पे गर्म हो जाए। तो देखिए दो मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे ग्रेवी ने ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया है। पनीर भी अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। गर्मा गर्म आप इसको रोटी, नान या राइस के साथ ना सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you.